नमस्कार, अब खबर है फर्रुखाबाद से। मृतक ग्राहकों के खाते में चालीस हजार रुपये फर्जी आधार कार्ड बनाकर निकाल लेने के मामले में बैंक मैनेजर सहित तीन पर मुकदमा दर्ज किया गया है। पुलिस जांच में जुट गई है। थाना क्षेत्र के ग्राम तुसौर निवासी दीपक कुमार पुत्र अनिल कुमार ने पुलिस को दी गई तहरीर में कहा है कि उसके पापा कमल सिंह की मौत बीते नौ फरवरी दो हज़ार तेरह को हो गई। उनका खाता ग्रामीण बैंक में चल रहा था। खाते में चालीस हजार रुपये पड़े थे, जिसे बैंक मैनेजर दाताराम, सहायक मैनेजर अरविंद कुमार पांडे व बैंक मित्र कड़क्का निवासी शादाब पुत्र आकिल खान ने फर्जी आधा आधार कार्ड पर कमल सिंह के नाम का बना कर उनके खाते से चालीस हजार रुपये गबन कर लिए। घटना के संबंध में पुलिस ने तहरीर के आधार पर आरोपियों के खिलाफ चार सौ बीस, चार सौ छह, चार सौ सतासठ, चार सौ अठासठ व चार सौ इकहत्तर के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। थानाध्यक्ष अंगन सिंह ने बताया कि मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जांच पर कर कार्रवाई की जाएगी। फर्रुखाबाद से ATV news channel के लिए आमोद तिवारी की स्पेशल रिपोर्ट।